और वही लॉकडाउन की नई गाइडलाइंस के अनुसार प्रशासन और पुलिस ने नियमों का अनुपालन कराने के लिए उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड की सीमाओं पर चेकिंग अभियान चलाया। साथ ही बाहरी प्रदेशों से आने वाले लोगों की कोरोना जांच के बाद उन्हें प्रवेश की अनुमति दी। प्रदेश की सीमा में प्रवेश करने वाले नौ बॉर्डर पर पुलिस ने भारी पुलिस बल तैनात किया है। साथ ही पीएसी के दो टुकड़ियां भी चौकसी के लिए बढ़ा दी गई हैं। साथ ही दो बजे के बाद बाजार को बंद कराने के साथ ही चेकिंग अभियान चलाकर पुलिस ने पहले दिन लोगों को नसीहत देकर छोड़ा गया है। कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर के चलते लागू हुए नियमों के अनुपालन में उत्तराखंड यूपी के बॉर्डर पर पुलिस और स्वास्थ्य विभाग की टीम ने कोविड 19 की जांच तेज कर दी है। बिना जांच पड़ताल के किसी को भी प्रवेश नहीं करने दिया जा रहा है। आज लगभग 200 लोगों की जांच की गई। रैपिड टेस्ट में सभी लोग नेगेटिव पाए गए। स्वास्थ्य कर्मियों ने बताया कि राज्य सरकार के गाइडलाइंस के अनुसार 12 राज्यों में से आने वाले लोगों का लोगों का नियमित रैपिड टेस्ट किया जा रहा है। काशीपुर एसडीएम ने बताया कि प्रशासन स्पष्ट कर चुका है कि 12 राज्यों से आने वाले लोगों को अपनी कोरोना रिपोर्ट साथ लानी होगी। ऐसा नहीं होने पर बॉर्डर पर कोरोना टेस्ट किया जाएगा और नेगेटिव आने पर ही प्रवेश की अनुमति भी संभव है।
देखिए, बाकी क्षेत्रों की तरह हमारे काशीपुर क्षेत्र में भी कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं और हमारे शहर में पड़ोसी स्टेट से काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट होता है, आना और जाना दोनों ही। तो ऐसे मामले में और ज़्यादा संक्रमण बढ़ने की संभावना से भी इनकार नहीं किया जा सकता। प्रशासन की ओर से पूरे स्टेप्स लिए जा रहे हैं। सबसे पहले लोगों से ये अपील होगी कि पैनिक ना हो, प्रशासन के पास पूरी सभी संसाधन अवेलेबल हैं, सारी दवाइयाँ हैं, हमारे पास पूरे बेड्स हैं, हॉस्पिटल हॉस्पिटल स्टाफ है। इसके अतिरिक्त सभी लोग मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का प्रयोग करें। बॉर्डर से आने जाने वाले लोग अपने पासेस वगैरह या फिर फैक्ट्री वर्कर हैं, अपने साथ अपने आईडी कार्ड ज़रूर रखें।